उधर विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष umang singhar ने bjp सरकार पर तानाशाही का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि सदन में युवाओं, महिलाओं, आदिवासी, दलित वर्ग को लेकर के नहीं हो रही है बात। वहीं विधानसभा अध्यक्ष पर भी भेदभाव का आरोप लगाया। umang singhar से इन सारे मुद्दों पर बात की हमारे संवाददाता अतुल शर्मा ने।
विधानसभा नेता प्रतिपक्ष umang singhar साहब हमारे साथ मौजूद है, सीधे उनसे बात करते हैं। सर, तमाम विधायकों ने आपके साथ सदन से जो है बाहर निकला है, वॉकआउट किया, क्या पूरा मामला सर?
देखिए, हम ये चाहते हैं कि सरकार प्रदेश के मुद्दों पर बात करे, प्रदेश के मुद्दों पर बात करना नहीं चाहती। जिस प्रकार से वो मंदिर की बात करते हैं, एक इतिहासकार के रूप में बात करते। गए बार भी उन्होंने राज्यपाल का भाषण सुना, मुख्यमंत्री जी ने उस पर जवाब दिए। इस बार भी वो इस विषय पे बात नहीं करना चाह रहे। किसान को कैसे बिजली मिले, आम व्यक्ति की जो बिजली की समस्या जूझ रहा प्रदेश में, उसकी बात नहीं करना चाहते। किसान को कैसे 3100 रुपये धान खरीदी, उसकी बात नहीं करना चाहते। 2700 रुपये गेहूं की कैसे मिले, उसकी बात नहीं करना चाहते। ये आंकड़े तो दिखाना चाहते हैं राज्यपाल के अभिभाषण में कि 450 रुपये हम हर महिला को दे रहे। तो जैसा मैंने मेरे सदन में कहा कि भाई एक तरफ 22 लाख, एक तरफ 45 लाख, तो झूठे आंकड़े, असत्य जानकारी राज्यपाल से पढ़वा रहे हैं, वो प्रदेश की जनता को बताना चाहते। लेकिन हकीकत ये है कि आज भी इनको सब्सिडी नहीं मिल रही महिलाओं को। तो ऐसे कई मुद्दे हैं जिस पे हमने ध्यान आकर्षण लाया, आकर्षित किया। लेकिन मुख्यमंत्री जी ना युवाओं की बात करना चाहते, ना स्वास्थ्य सुविधाओं की बात करना चाहते। तो प्रदेश में इस प्रकार से अगर चर्चा नहीं होगी तो कैसे मुद्दों पे बात करेगा विपक्ष तो ये आज जिस प्रकार से अध्यक्ष जी ने भी भेदभाव किया, तो ये एक गलत परंपरा है।
जी। सर, लुटेरे शब्द जरूर
15 करोड़ रुपए सबका साथ सबके विकास की बात करते, तो इनके विधायकों को 15 करोड़ देना चाहते हैं, congress के विधायकों को 15 करोड़ रुपया विकास कार्य के लिए नहीं देना चाहते। तो ये आप खुलेआम तानाशाही दिख रही है एक भाजपा सरकार की madhya pradesh के अंदर।
तो लुटेरे शब्द को खासा आप विरोध दर्ज कर रहे थे, क्या पूरा मामला?
देखिए, बात मैं आपसे फिर कहता हूँ कि वो विषय को भटकाना चाहते हैं, हम लोग विषय के मुद्दों पर बात करना चाहते हैं। अब ऐसे किसी विषय को लाके अगर बात करें तो विषय तो प्रदेश के मुद्दों से भटकेगा। तो यहाँ फिर किसान, युवा, बेरोजगार, इनकी कैसे बात होगी?
जी, तो ये थे umang singhar, साफ तौर पर यही कह रहे थे कि विपक्ष के तमाम जो मुद्दे हैं उसको सदन में सत्ताधारी दल भटकाने का काम कर रहे हैं। और आज सदन की कार्रवाई के दौरान जिस तरीके से सामने नोकझोंक दिखी, तो इस बात से स्पष्ट है कि आने वाले दिनों में विधानसभा में और भी तीखी नोकझोंक सत्ता और विपक्ष के बीच में देखने को मिल सकती है। वीडियो प्रदीप के Atul Sharma, news state, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Bhopal.